नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। इंडिया की 6 दिसंबर को होने वाली बैठक फिलहाल टाल दी गई है। अब यह मीटिंग दिसंबर के तीसरे हफ्ते में होगी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamtabanerjee, बिहार के सीएम नीतीश कुमार और सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव समेत कई नेताओं ने बैठक में शामिल होने से इनकार कर दिया था। इसमें हाल ही में आए चुनाव नतीजों पर चर्चा होनी थी। 3 दिसंबर को 5 राज्यों के विधानसभा चुनावों के नतीजे आए थे। इसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने जबरदस्त जीत दर्ज की। इसी के बाद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने 6 दिसंबर को इंडिया की मीटिंग बुलाने की घोषणा की थी। बैठक में न आने के सबने अलग-अलग कारण बताए। mamtabanerjee बोली, मुझे नहीं पता, बैठक की मेरे पास कोई जानकारी नहीं है। मुझे कार्यक्रम में उत्तर बंगाल जाना है। अगर मेरे पास बैठक की सूचना होती तो मैं उस हिसाब से कार्यक्रम तय कर लेती। एम के स्टालिन ने कहा, तमिलनाडु में मिचोक चक्रवात आया है, वे प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करने जा रहे हैं। उन्होंने दिल्ली आने में असमर्थता जताई थी। नीतीश कुमार ने कहा, बीमारी के चलते दिल्ली नहीं जा पाऊंगा। हेमंत सोरेन ने कहा, मैं राज्य में ही व्यस्त हूं, मेरी जगह मेरा प्रतिनिधि दिल्ली की मीटिंग में शामिल होगा। sanjayrawat ने कहा, बैठक जल्दबाजी में नहीं बुलाई गई थी। 5 राज्यों के चुनावी नतीजे आने से पहले बैठक फिक्स थी। हम शिवसेना, शरद पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। लालू प्रसाद यादव ने कहा, 17 दिसंबर को बैठक होगी जिसमें सभी मौजूद रहेंगे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।